हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं अपने trader by stock market YouTube channel में। जो लोग फर्स्ट बार विजिट किए हैं, सब्सक्राइब, बेल आइकन ऑल जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा और साथ में देसी है तो देसी को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। तो क्या शुरू करना है, तो देखिए दोस्तों, आज जो है ना हम etf के टॉप वॉल्यूम वाले, ठीक है, आपको बताएंगे, जिसमें रिटर्न भी अच्छा है, टॉप वॉल्यूम भी है, जिसमें आपको बाई सेल करने में कोई समस्या नहीं है, जिसको होल्ड करने में आप कितना भी समय होल्ड कर सकते हैं लाइफ टाइम, और स्टॉक से कम से कम 98 गुना सेफ है। सोचिए और क्या चाहिए, इस इतने डेंजर मार्केट में अगर इतनी सिक्योरिटी मिल जाए तो बहुत है, है ना। और दुनिया इन्हीं को फॉलो करता है, Stock Market इंडेक्स को ही फॉलो करते हैं। हर कोई चाहता है कि मेरा इंडेक्स में आ जाऊं। कौन से इंडेक्स में? निफ्टी 50 में। क्यों भाई, जब इंडेक्स इतना स्लो है तो क्यों चाहता है कि निफ्टी 50 में आ जाए? सिक्योरिटी के चलते, ठीक है। एक मतलब उसको कि वहाँ पर ही सब बहुत बड़ा पैसा लगता है तो उसमें आ जाऊँगा तो मेरे इसमें भी बड़ा पैसा लगेगा, यही है सिक्योरिटी, ठीक है। दुनिया आपको इधर उधर का समझा देगी, है ना, लेकिन आपको क्या करना है, समझना नहीं है। बोला ना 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 ना, हमको तो इंडेक्स में ही रखना है, वो भी टॉप टॉप इंडेक्स। तो आइए आज आपको रूबरू कराते हैं भारत के टॉप टॉप इंडेक्स, जिसमें सब कुछ मिलेगा जो आप चाहते हैं या अपेक्षा करते हैं एक स्टॉक से, ठीक है। तो ये आ गया सबसे पहला। तो आप बोलोगे क्या है सर, ये निफ्टी 20 है, है ना, जो निफ्टी 50 को कवर करता है। क्लियर है, निफ्टी 20 भाई साहब इसका सिंबल ये है, इसको आप जितना मन उतना होल्ड कर सकते हो। तो आप बोलोगे सर होल्ड कर सकते हैं तो कहीं ये डूब तो नहीं जाएगा, भाग तो नहीं जाएगा, होता है ना। तो भाई देखिए वो एक अलग मैटर है, लेकिन इसका ट्रैक रिकॉर्ड अभी तक का सबसे बढ़िया है, etf में सबसे बढ़िया है निफ्टी 20 का। ये कब से है मोटा मोटी हम बता दें तो आपके सामने देख लीजिए, ये 2002 से फिलहाल यहाँ दिख रहा है चार्ट में, बाकी तो उधर देखना पड़ेगा। तो आप सोच लीजिए कितना अच्छा स्टॉक है, ऐसा ऐसा स्टॉक आदमी ढूंढ ढूंढ के थक जाता है, ठीक है। और यहाँ हमको ये etf मिल रहा है। सब यही ना चाहता है कि ऐसे जाता रहे, मतलब ये रहे विकास का। तो देखिए भाई 20 साल में इसने डिप तो दिखाया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ ये देखिए, ये अरे नीचे हो गया, कितना अच्छा मोमेंट है ये, ये ऐसे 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 ऐसे, मतलब अगर आप देखिए तो ये यही चीज़ तो चाहिए, शांत तरीका से पैसा बनता है, ठीक है। तो टेंशन लेने का नहीं है, बहुत ही अच्छा स्टॉक है, बहुत ही अच्छा etf है जो कि स्टॉक को भी बीट कर रखा है। रही बात इसमें थोड़ा सा वॉल्यूम की, तो मैं आपको इसका वॉल्यूम दिखाना चाहूँगा। आ, ये लिस्टिंग 8 जनवरी 2002 को हुआ था और देखिए 20 साल से भी ज़्यादा हो गया, 21 साल से भी ज़्यादा, तो आप भरोसा कर सकते हैं। और एक छोटा मोटा मार्केट कैप नहीं है, बहुत बड़ा मार्केट कैप है। ये देखिए इसका वॉल्यूम 24 लाख, 15 लाख, 16 लाख, 28 लाख, 13 लाख, क्या क्वांटिटी आप ट्रेड कर सकते हैं, हैं? क्या क्वांटिटी आप ट्रेड करिएगा, कोई भी क्वांटिटी ट्रेड करिए आपका इसमें हिट होना ही होना है, ठीक है। कहीं भी आपको दिक्कत नहीं आएगा, इतना अच्छा वॉल्यूम है और इतना मजबूत वॉल्यूम के साथ ये ट्रेड कर रहा है, तो इसीलिए इसको हम पहले नंबर पे रखे। रिटर्न भी बहुत बढ़िया है, सब कुछ बढ़िया ये हर किसी स्टॉक को फेल करने का दमखम रखता है, ठीक है। हम etf में हैं और etf अपने आप में बहुत जानदार चीज़ है, ठीक है। आइए बैंक बीस में चलते हैं। तो बैंक बीस सेकेंड मेरा है बैंक बीस, है ना। ये निफ्टी फिफ्टी था, वो पचास स्टॉक को कवर करता था जिसमें सेक्टोरियल सारे कवर हो जाते थे। बैंक बीस जो है वो सिर्फ बैंकिंग सेक्टर को कवर करता है। तो आप देख सकते हैं कि बैंक निफ्टी को ये कवर करता है, बहुत सुंदर है, है ना। इसका अभी मैक्सिमम रिटर्न आप देख सकते हैं। देखिए ये भी कब से, 2004 से, 4 जून 2004 से। तो छोटा मोटा टाइम नहीं है ना सर। देखिए ना कितने उसके बीच में आपने गिरावट देखे होंगे, कितना सब कुछ देखे होंगे, लेकिन फाइनली इसका क्या है, इसका मोमेंटम क्या है, देखिए क्या मोमेंटम है। तो ऐसी जगह ना आदमी पैसा लगाता है, ये ऐसा जगह लगाएगा नागिन टाइप में, ये इसमें लगाएगा तो पैसा तो यहीं लगता है, बड़ा पैसा। अब समझने का फिर है, हमेशा डाउन आया है और हमेशा नया हाई बनाया और आगे बढ़ा है। तो ये सब काफ़ी अच्छी चीज़ है, है ना। इसको समझना चाहिए और इनमें निवेश करना चाहिए, लॉन्ग टर्म करना चाहिए, शॉर्ट टर्म करना चाहिए, स्विंग करना चाहिए, मतलब हर कुछ वो काम करना चाहिए जो हम लोग को समझ में आता है और जिससे हम लोग को दो पैसा बनता है। आइए बैंक निफ्टी का आप लोगों को ये है ना बैंक बीस जो बैंक निफ्टी को कवर करता है, इसका हम लोग वॉल्यूम देख लेते हैं। हम्म, देखिए इक्कीस लाख, ग्यारह लाख, मतलब दो दिन से ज़्यादा हुआ है, इसका मतलब कुछ तो फ़र्क है। फिर देखिए नौ लाख, चार लाख, छः लाख, जब कुछ नहीं हुआ समय गिरावट का समय था तब जाके इतना। आपका एक गिरावट का टाइम में भी इसमें दो दो तीन तीन लाख, चार चार लाख, और नहीं तो ऐसे तो इसमें आठ लाख, सात लाख ये चलता है। अब बीस लाख, इक्कीस लाख अचानक से वॉल्यूम बढ़ा है तो नो डाउट बैंक निफ्टी में मजबूती तो आई है। हम्म, देखिए कितना बढ़िया है। इसका लॉन्ग टर्म भी देख लीजिए, शॉर्ट टर्म भी देख लीजिए, कोई भी हो आपका कोई भी अमाउंट का आपने खरीदा है वो आपको कटने में टाइम नहीं लगेगा, बिकने में समय नहीं लगेगा। चीज़ बहुत अच्छा है, ये सब मतलब ठोस है, नहीं होता है ठोस चीज़, तो वो चीज़ मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। अब आइए थोड़ा सा आ, किसको तो पी एस यू बैंक को देखते हैं। अरे वाह, छः महीना में बाईस परसेंट, अरे ये तो अलग ही किया हुआ है, इसका तो अलग ही हिसाब किताब है। अभी का देखिए छः महीना में बाईस परसेंट दे दिया, ड्यूरिंग ईयर में कम, पिछले साल तो देवे किया था, इस बार भी जबकि चला नहीं है उसके बावजूद भी छः मतलब छः महीना में बाईस परसेंट दे दिया। तो ये देखिए पी एस यू बैंक, सरकारी बैंक है ना, बहुत शानदार चीज़ है, सब सरकारी बैंक इसमें कवर हो जाता है। इसको मैं इसीलिए रखा हूँ कि अपना ना मैंने दस ग्यारह छाट के रखा हूँ, दस, जिसमें आप बड़ा पैसा लगा सकते हो, ठीक है, और बिना किसी डर के, है ना। थोड़ा पैनिक होता है, गिरावट होता है, तो वही तो मौका होता है भाई। जब पैनिक होगा, गिरावट होगा, तभी तो पैसा लगाना है। और etf में तो हंड्रेड परसेंट लगाना है, etf में हंड्रेड परसेंट लगाना है, ठीक है। यहाँ तक कि जिसको जो स्टॉक पसंद है, जिसको लगता है कि नहीं हम ये स्टॉक नहीं लेंगे तो मार्केट में मेरा आना बेकार रहा है और ये स्टॉक अंधाधुंध भागेगा, उसका आप वो पहले तो ये देखिए कि वो इंडेक्स किस में आता है। अगर वो जैसे नहीं बीच में बोल रहे sir defence store, defence store, defence store, अरे तो डिफेंस स्टोर के लिए डिफेंस इंडेक्स तो है, लेकिन अब उस पर etf नहीं बनाया है, थीमेटिक में आता है, उस पर नहीं बनाया तो अब हम क्या करें, हैं? हमारा तो दम ना है और ना हम बनाएंगे, काहे तो अकेला डिफेंस को लेंगे तो, तो तुरंत चढ़ेगा, तुरंत गिर जाएगा, लोगों का पैसा फंस के रह जाएगा।
डिफेंस, शुगर, ये सब बहुत बेकार सेक्टर सब है, छोटा छोटा सेक्टर है, है बेकार नहीं मेरा कहने का मतलब है, मतलब बहुत छोटा है यार, इस पर कैसे मतलब कोई बनाएगा। तो इसको क्या है कि सबसे पहले आपको ये देखना है कि ये किस इंडेक्स को कवर, मतलब किस इंडेक्स में आता है, आपको इतना तो मेहनत करना पड़ेगा। और आपका जो भी स्टॉक है डिफेंस का, अगर जो इंडेक्स में आता है वो इंडेक्स को खरीद लीजिए, समझे ना। अब आप बोलिएगा सर डिफेंस इंडेक्स का है, ये सब नहीं बोलते, दो चार गो आदमी है उनको ऐसा लगता है कि वो छूट गया, दिल्ली छूट गया, कहा तो टीवी पे दिखा देता है यार डिफेंस सेक्टर इतना भागा तो लो भाई सर etf बना दो। अरे etf हम थोड़ी बनाएंगे, बड़ा बड़ा फंड बनाता है महाराज, हम लोग का दम थोड़ी etf बनाने का, साधारण आदमी सबका। तो बात समझिए, तो ये जरूरी नहीं है कि मतलब हवा चला तो उसी के पीछे भागने लगे, ठोस चीज़ पकड़िए। अगर इतना ही अच्छा हुआ है डिफेंस स्टोर तो निफ्टी फिफ्टी में रहे ना भाई, है निफ्टी फिफ्टी में भी। तो जो भी है आप इतना बस समझ के रखिए, जो बढ़िया स्टॉक है वो आए निफ्टी फिफ्टी में, आए बढ़िया बढ़िया हमारे निफ्टी के इंडेक्स में। जब उसमें नहीं आ सकता है तो कुछ ना तो कमी है उसमें, कुछ कमी तो है जो हमारे किसी भी इंडेक्स में नहीं क्वालिफाई हो रहा, तो भैया मत जाइए उसमें, साफ बोल रहे हैं मत जाइए। अगर पैसा बन गया तो समझ लीजिए कि आप मतलब क्या बोले, नाले में से नमक ढूंढ के ले आए, समझ, एक चुटकी नमक पानी में घोल दीजिए और वो फिर वापस ले आए तो समझिए वो, वो बात हो जाएगा, वो हम लोग नहीं है, और ना बड़ा पैसा उसमें मूव करता है। वह ठीक है, दो चार पाँच हज़ार लगा लीजिए, ठीक है, बन गया तो बन गया, दो पाँच हज़ार पाँच हज़ार लगाइए, अगर वो एक लाख हो जाता है तो आप सोचिए कि बहुत बढ़िया रिटर्न मिल गया मेरे को, हाँ नहीं होता है, डूब जाता है तो बोलेगा चलो ठीक है पार्टी पुटी हो गया, समझ गए। तो ये चीज़ है। अब आइए समझ, बीच बीच में समझाते रहना पड़ता है ना। तो आइए फिर इधर भी देखते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा मून हंड्रेड। मून हंड्रेड क्या है? ये मोतीलाल ओसवाल, ठीक है, है मोतीलाल ओसवाल का है, जो नेस्डेक हंड्रेड को कवर करता है। नेस्डेक हंड्रेड कौन है? अमेरिका का एक इंडेक्स है, वो कोई स्टॉक नहीं, एक इंडेक्स है जहाँ सौ स्टॉक शामिल है नेस्डेक में, है ना। तो उसको कवर करता है। देखिए उसका भी रिटर्न बहुत बढ़िया है और बहुत अच्छा से ये मूव करता है। मैं इसलिए दिखा रहा हूँ ना कि यही सब etf में मैं भी पैसा मूव करता हूँ और लगाता हूँ और चलता हूँ, ठीक है। देखिए इसका वॉल्यूम पाँच लाख, सात लाख, चार लाख, यही रेंज में इसका वॉल्यूम चलता है, ठीक है। मतलब ऐसे ही इसका वॉल्यूम चलता है और ये काफ़ी अच्छा मतलब ये रिटर्न दिया है पिछले। आप इसको देखिएगा, एक साल का भी देखिएगा तो ठीक है पंद्रह परसेंट, पाँच साल का देखिएगा तो बीस परसेंट के हिसाब का रिटर्न है, है ना। और अगर मैक्सिमम लगा देते हैं तो देखिए ये भी दो हज़ार ग्यारह से कंटिन्यू है, तो आप देख सकते हैं कि तेरह साल में हज़ार बावन परसेंट का सी जी आर दिया है, ठीक है, एनुअल ग्रोथ दिया है। तो देखिए कंपाउंडिंग ग्रोथ के साथ काफ़ी अच्छा है, क्लियर है। तो मैं इसको काफ़ी अच्छा मानता हूँ, दो हज़ार ग्यारह से अभी तक इसने अच्छा रिटर्न बना के दिया है। अब आइए नेक्स्ट आइए मफाऊँ। ये देखिए छः महीना में तैंतीस परसेंट है, स्टॉक की बात करते हैं ना। देखिए ना एक से एक जानदार etf है सर हमारे पास, ये भी गाँव यूएस में करता है फैंग इंडेक्स को, है ना। यूएस का, यूएस के इंडेक्स में ये लगाता है, मैरी लगाता है पैसा। <clears throat> मैरी एक फंड है, ठीक है, एक <clears throat> जिस तरह मोतीलाल ओसवाल का एक है ना फंड हाउस, तो उसी तरह मैरी भी एक फंड हाउस है जो पैसा लगाता है कहाँ, अमेरिका में, अमेरिका में फैंग इंडेक्स पे। एक्चुअली मैं इसको मोतीलाल से भी कवर कर सकता था चाहे उससे, लेकिन उसमें वॉल्यूम नहीं है इसीलिए नहीं करता हूँ, ठीक है। आपको मोतीलाल से भी मैं कवर कर सकता था, लेकिन क्या है कि उसमें वॉल्यूम नहीं है, और जहाँ वॉल्यूम नहीं है वहाँ हम रहते नहीं है। सिंपल सा स्ट्रेटजी है, जहाँ वॉल्यूम नहीं है साहब वहाँ से हट जाओ। ये etf का एक सबसे बड़ा वो है। हाँ, अगर आपको वो सेक्टर पसंद आ रहा, वो थीम पसंद आ रहा, फिर आप खरीद के बैठ जाओ, उसके बाद वॉल्यूम का मत सोचो, वॉल्यूम आएगा।
आना ही है बोलूँ, ठीक है, भारत आना ही है। भारत में बहुत कोई लोग अब धीरे धीरे जान रहे हैं, तो जान रहे तो देखिए आपके सामने इतना कहाँ पहले हुआ करता था, दिखा देते हैं अभी तीन साल पहले का, कहीं दिख भी नहीं करेगा। देखिए यहाँ कितना बढ़िया दो दो लाख, तीन तीन लाख, पाँच पाँच लाख, आठ आठ लाख इसका वॉल्यूम हो रहा है। <clears throat> तो ये है क्या फैंग, फैंग हमारा फैंग etf, ठीक है। तो इसका एक बार मैक्सिमम भी देख लीजिए, तो मैक्सिमम ये अभी रिसेंट में ही ओपन होता हुआ इसमें दिख रहा है इक्कीस में, और इक्कीस के बाद फिर ये डाउन आया था क्योंकि पूरा यूएस मार्केट डाउन था और फिर ये अप में आया है, तो बहुत बढ़िया। इसको हम बहुत इसमें जब से चाइना के दो कंपनी हटे थे, बाईजूस और अलीबाबा, उसके बाद से मैंने इसको कवर करना स्टार्ट किया था, क्लियर है। और फिर से उसने यहाँ से मैंने कवर करना शुरू किया था और उसके बाद इसने अच्छा रिटर्न दिया अक्टूबर के बाद से। जो पुराने लोग हैं वो इसमें जानते हैं। अब आइए IT, देखिए IT sector है, अभी इसने कोई रिटर्न नहीं आपको, अच्छा ड्यूरिंग वन ईयर में दिया आठ परसेंट, चलिए ठीक है, ऐसे इसने अभी कोई रिटर्न जनरेट करके नहीं दिया है, ठीक है। तो ये अभी पहले नहीं था, ये अभी मतलब हुआ है दो हज़ार, इसमें नहीं दिख रहा है, मैं आगे दिखा दूंगा, है ना। इसमें आपको खाली ये IT index है उसको कवर करने के लिए I T B से हम मदद लेते हैं। बाकी मैं यहाँ पर ही एन एस ई के साइड में सब कुछ दिखा देता हूँ। ये I T B है, ठीक है। इसको क्या चीज़ से I T index को कवर करता है, इसमें पूरा इंडेक्स को ही कवर कर लेता है। भाई साहब एक दो नहीं हज़ार वीडियो पड़ा हुआ है मेरा etf से, ज़्यादा ही अभी दो हज़ार हो जाए, अभी अठारह सौ वीडियो हो गया है सिर्फ etf का। और मैं डेली बेसिस पे etf का ही बनाता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि यही एक चीज़ है जिसमें जान है, बाकी तो ऐसी है। हैं देखिए इसका जो है जन्म लिस्टिंग एक जुलाई दो हज़ार बीस को हुआ था, ठीक है, वहाँ नहीं दिखता है इसीलिए यहाँ देख लिए। और तब से ये चल रहा है, तो ये तब से तो IT down ही चल रहा है, है ना। बीच में अच्छा चला था फिर डाउन हो गया, तो बीच में तो IT को ही बोला गया था कि अब यही चलेगा, बाकी कुछ नहीं चलेगा। देखिए वॉल्यूम साठ लाख, अट्ठाईस लाख, सैंतालीस लाख, पैंतालीस लाख, देख रहे वॉल्यूम, ये etf है भाई दो दो करोड़ सत्तर लाख, तो ये है etf, है ना। बाकी रिटर्न उटर्न सब अच्छा इसने जनरेट करके अभी देना शुरू किया ही था, लेकिन अभी वो स्लो डाउन में चल रहा है तो इसलिए आपको थोड़ा डाउन दिख रहा है। और ये ठीक है, अभी अभी तो इसका बाकी है, अभी तो भागेगा, इसमें दिख रहा है ना, बाकी दो हज़ार बीस से है, तो खुलते साथ इसने रेस बन गया था जब कोरोना के बाद, आफ्टर कोरोना। फार्मा देखिए आज का वीडियो तो लंबा हो गया। फार्मा भी देखिए अच्छा रिटर्न दिया है छः महीना में भाई साहब छब्बीस, अरे बाप रे, छोड़िए वो रिटर्न का चक्कर में नहीं पड़ना, हम लोग को ये देखना है फार्मा भी। और आप देख सकते हैं कि इसका मैक्सिमम देखिए, तो ये भी अभी नया ही है, नया ही खुला है, तो ये सब अभी नया थीम खुला है। क्या है कि मैं भी एक साल तक उसको छोड़ देता हूँ, पकने देता हूँ, उसमें वॉल्यूम आने देता हूँ, क्योंकि पकेगा कैसे, पता कैसे चलेगा, तो उसका जब वॉल्यूम आने लगता है तब हमको लगता है कि हाँ अब ये पक गया। अब यहाँ देख लीजिए, बड़ा मार्केट कैप नहीं है, लेकिन भाई साहब ये देखिए सात जुलाई दो हज़ार इक्कीस, मतलब आज से दो साल पहले इसका लिस्टिंग हुआ है। और आप देख सकते हैं कि इसमें वॉल्यूम आपको दिखा देते हैं, तसल्ली हो जाएगा दिल को। ये देखिए अट्ठारह लाख, तेरह लाख, तैंतालीस लाख, थर्टी नाइन, चालीस लाख, बाप रे बाप, देख रहे हैं ये वॉल्यूम है। तो किसी भाई को लगता है कि etf में हमारा सौदा नहीं कटेगा और ये ऐसा वैसा, तो भाई आप गलत हो, ठीक है। सारे etf नहीं, जो etf मैं बताता हूँ मैं उसी etf के बारे में बात करूँगा, मैं पूरे etf का ठेका नहीं लूँगा। <laughs> हाँ भाई अब सौ etf है, डेढ़ सौ etf, हमको क्या करना है, हमको तो वही etf लेना है जिसमें जान है, हाँ, और उसी को बार बार बताना है कि लोगों को इसके बारे में पता चले। फिर अलग अलग सिस्टम है। तो आप देख सकते हैं कि भाई गोल्ड जो है एक साल में इतना गिरने के बावजूद भी बारह परसेंट का रिटर्न दिया था। तो मतलब इसने सितंबर सोलह के बाद क्या दिया था, अच्छा तेईस चौबीस परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दिया था, इसीलिए इतना गिरने के बावजूद भी। चलिए ये भी गोल्ड आ जाता है। तो जो एम सी एक्स में ट्रेड करते हैं उनके लिए मैं बता देता हूँ, आप यहाँ आराम से होल्ड कर सकते हैं लाइफ टाइम। 2007 से ये चल रहा है, नौ रुपये का चीज़ था, आज इतना पे चला गया है तो आँख के सामने ही गया है, बल्कि ऊपर से भी करेक्ट होकर आया है, तो बहुत अच्छा चीज़ है, आप इसमें आराम से निवेशित रह सकते हैं। और रही बात इसकी वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम भी दिखा देते हैं, आपको भी तसल्ली हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए 2019 मार्च 2007 को लिस्टिंग हुआ था। और रही बात इसकी वॉल्यूम की, बहुत शानदार है। देखिए वॉल्यूम अट्ठारह, इकतीस, बाईस, छब्बीस, अट्ठाईस, वाह देखिए सत्ताईस, इतना इतना लाख का वॉल्यूम है, समझ रहे हो। वॉल्यूम क्या होता है कि खरीद बिक्री, खरीद बिक्री करना वो चीज़ है। अब जब वॉल्यूम ही नहीं होगा तो फिर कहाँ से आप खरीद बिक्री कर पाइएगा। पब्लिक आना तो वो होता है वॉल्यूम का एक देसी मतलब, ठीक है। चलिए अब जाते जाते अपना लंबा हो गया है वीडियो, फास्ट कर देंगे। तो ये देखिए सिल्वर बीज है ना, सिल्वर बीज भी आप देखिए अभी गिरावट के दौर में है, है ना, कोई बात नहीं। अच्छा छः महीना में अभी भी छः परसेंट दिया हुआ है, पता है छः महीने गिरने, छः परसेंट गिरने के बाद अभी भी सारे गजब है, ठीक है, बढ़िया है। तो ये इसमें आप, अरे भाई साहब छः परसेंट गिरने के बाद आप अभी भी पच्चीस परसेंट का रिटर्न दे रहे हैं, धन्य है सिल्वर जी, धन्य है। चलिए कोई बात नहीं। तो ये सिल्वर है, ठीक है, ये भी अभी आया है, कब लिस्टिंग हुआ है वो मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए सिल्वर है, मैं सब कुछ आपको एनएसई के साइट पे ही दिखाना पसंद करूँगा। सात फरवरी 2022, डेढ़ साल पहले। तो पहले तो छः महीना हमने वेट करके देखा इसको, और देखने के बाद ये निर्णय लिया कि अब भैया M C X silver, Silverum, silver बीज, अब तो नाम भी धीरे धीरे भूलते जाएंगे, सिल्वरम वगैरह, अब धीरे धीरे उनको पढ़ना, राम राम। गोल्ड का गिनी कम में करना है गोल्ड का, तो वो सब अब छोड़ दिया, भूल गए। वो मैं से बोलिएगा तो डेढ़ साल दो साल हो गया जब से सिल्वर आया ना, बिल्कुल छोड़ दिया एम सी एक्स, एकदम दूर हो गया। हमने नहीं यार रहना ही नहीं है, बैठना ही नहीं है ससुरा, ना वॉल्यूम है अब। अब धीरे धीरे देखिए ना एम सी एक्स में वॉल्यूम कम हो गया, बहुत कम हो गया है पहले की अपेक्षा। जाके देखिएगा तो आप भी बोलिएगा कि सर आप सही कह रहे थे, जो पहले वॉल्यूम हुआ करता था और अब में बहुत अंतर हो गया। और यहाँ देखिए etf में जहाँ वॉल्यूम नहीं था वहाँ एकदम बड़ा वॉल्यूम आ गया, तो ये सब खासियत है। अब ये सिल्वर बीज देखिए नया है, है ना, फिर भी देखिए इसका वॉल्यूम क्यों अच्छा चीज़ है तभी तो आ गया, लोग इसमें आ रहे हैं, खरीद बिक्री कर रहे हैं, बारह बत्तीस नौ बीस, समझ रहे हैं। तो ये जितने मैंने etf बताए नौ दस, इसके अलावा भी और etf है जो कि सेक्टोरियल है, कुछ etf थीमेटिक भी है, जिस तरह डिजिटल इंडिया थीम पे है, है ना। और सेक्टोरियल में हो गया आपको जिस तरह कई आ जाएंगे आपको, जैसे मिड वन फिफ्टी भी हो जाएगा, ऑटो हो जाएगा, है ना, IT तो है ही जो हमने बताया। तो इस तरह से बदल, इस तरह से बढ़ता है। तो हमने सारा कुछ नहीं बताया क्यों, जिसमें ज़्यादा वॉल्यूम है वो etf मैंने इसमें शामिल किया है, ठीक है। और लास्ट में एक चीज़ बता देता हूँ, शायद लोगों को, नए लोग आ रहे हैं, इतना स्किप करके वीडियो देखते हैं ना कि भाव का ना <laughs> अर्थ का अनर्थ जल्दी समझ जाते हैं, समझे ना। तो देखिए हमको, हम कभी मना नहीं करते हैं क्योंकि आप स्वतंत्र हैं, लेकिन भाई जो समझाना चाहते हैं, जो बताना चाहते हैं, एटलीस्ट वही समझिए, कुछ और तो समझ के मत बैठिए। हैं गए थे मतलब थोड़ा बढ़िया से देखने, उल्टे मतलब दिखा के आ गए, तो ऐसा मत करिए ना। मतलब ठीक है आप स्पीड कर लीजिए, उसका वॉल्यूम फास्ट कर लीजिए, चलेगा, हम किसी चीज़ के लिए नहीं मना करते हैं, लेकिन जो भाव देना चाहें वही आप समझिएगा। और लिक्विड बीज में इतना कन्फ्यूजन लोगों को, जो नए लोग हैं उनको इतना कन्फ्यूजन हो गया कि क्या बताएं भाई, इसमें कोई ग्रोथ नहीं बनता है आपका, ठीक है। हम जो लिक्विड बीज को बोलते हैं कि इसमें हम पैसा रखते हैं तो इसमें कोई ग्रोथ नहीं बनता है, ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी का है, ठीक है। इसमें सिर्फ आप इसका ट्रेड देख लीजिएगा ना, मल्टीप्लाई कर लीजिएगा ना, दिमाग फट जाएगा। करोड़ों रुपया एक पैसे पे चलता है, करोड़ों से भी ज़्यादा।
समझ लीजिए। कम से कम दस पंद्रह, अब अभी मल्टीप्लाई हम करके दिखा देते हैं ड्यूरिंग मार्केट में, आप हज़ार से उनका क्वांटिटी मल्टीप्लाई करिएगा और दस लाख पंद्रह लाख हमेशा रहता है, क्वांटिटी रहता है दस से पंद्रह लाख, आप गुना कर लीजिए हज़ार से कितना हो जाएगा। तो ये जो लिक्विड बीज है ना, ये कभी भी हम इसमें निवेश करने नहीं बोलते हैं आप लोगों को। हम ये कहते हैं कि देखिए इस मार्केट में पैसा कहीं तो सेफ रखना है, मार्केट गिर रहा है आपका पैसा टूट जाएगा। आज से पहले किसी भी एक जगह बता दीजिए कि लिक्विड गवर्नमेंट सिक्योरिटी फंड के अलावा आप कहीं पैसा सुरक्षित रख देते हैं, रख सकते हैं, चाहे लार्ज कैप हो, मिड कैप हो, स्मॉल कैप हो, दाएँ कैप हो, बाएँ कैप हो, कहाँ पैसा रखिएगा इस मार्केट में सुरक्षित, हमें भी बताइए। क्या ऑप्शन में रखिएगा? नहीं नहीं बताइए। तो उसके लिए मैंने बताया कि ये लिक्विड बीज है, ठीक है, उसके लिए बताया कि ये लिक्विड बीज है, यहाँ रिटर्न नहीं आपको दिखेगा बनता हुआ। हाँ, कई जगह आपको Zerodha में क्या दिखेगा, देखिए गलती मेरे से भी होता है, हो सकता है बोलने में कभी मेरे से भी मिस्टेक हो जाए। तो क्या है कि हम लोग अच्छे प्रवक्ता नहीं है ना वक्ता है, हमारा बस यही है कि आप तक मैसेज पहुँच जाए, बाकी आप भी तो अपना बुद्धि विवेक का इस्तेमाल करके उस पर विचार विमर्श कर सकते हैं। तो इसमें क्या है कि आपका जो लॉट है, चाहे जो भी आप खरीदिएगा, यहाँ पैसा सुरक्षित रहेगा, कभी भी बेचिएगा आपका बिक जाएगा। अगर किसी को डाउट है तो भैया डाउट नहीं रखना चाहिए, आप एक बार ट्राई कर लीजिए। जो ट्राई नहीं करते हैं उनको बहुत ज़्यादा डाउट होता है, तो डाउट होना भी स्वाभाविक है कि जब तक पता नहीं रहेगा तब तक, लेकिन जब बता देते हैं तो उसको आप समझने की कोशिश करिए, है ना। इसमें आपका, आप सोचिएगा इसमें से हम रिटर्न कमा ले दस परसेंट, बारह परसेंट, छः परसेंट, पूरा मार्केट बंद हो जाएगा। <laughs> अगर ये रिटर्न देने लगा ना तो जिस तरह पोस्ट ऑफिस अगर मेरे को पंद्रह परसेंट का रिटर्न दे, हम कहाँ जाएंगे मार्केट में, बाहर में जाए मार्केट, हम चले पोस्ट ऑफिस की तरफ सीधा अपना सा पैसा वैसा निकाल के कपाड़ पर रख के लो सर जमा कर लो बस। बहुत अच्छा चीज़ है सर ये। ब्रोकरेज में पैसा नहीं रखते, इसमें रखते हैं हम लोग। ये कभी कोई बात हो गया कि मान लीजिए आप ब्रोकरेज में, मान लीजिए ब्रोकरेज कहीं धोखा दिया तो आपका कम से कम एनएससी से जाके आपका सारा पैसा, मतलब जो शेयर है वो रिफंड हो जाएगा आपका। आप बोलिएगा भाई लिक्विड भी मेरा है सौ गो है, तो ठीक है, आपका सौ गो आपको उसमें अकाउंट में है तो दिक्कत है, आप ब्रोकरेज के अकाउंट में रहे तो दिक्कत है। इसीलिए कभी भी देखिएगा बड़ा पैसा जो भी है, प्रॉफिट बुक होता है, सेल होता है, जो भी पैसा होता है ब्रोकरेज के पास नहीं छोड़ा जाता है, उसको क्या किया जाता है, लिक्विड बीज में डाल दिया जाता है। अब आप बोलोगे सर बाई सेल में, अरे तो डिलीवरी में खरीदना फ्री है, बेचना फ्री है, बाकी एसटीटी चार्ज भी शायद इस पर बहुत कम लगता है, मुझे नहीं लगता इस पर ज़्यादा लगता है। पिछले बार तो मैंने बात करके पूरा डाटा के हिसाब से बनाया था, तो एकदम नॉर्मल। अरे भाई आप पाँच लाख दस लाख का ट्रांजेक्शन कर रहे हैं और उसमें पचास रुपया साठ रुपया सौ रुपया लगिए गया तो क्या हो गया यार इतना छोटा सा बात के लिए। हाँ, उसमें जो दिखाता है वो एक्चुअली होता नहीं है, ये चीज़ मैं बोलूँगा। जो आपके करने जाइएगा ना तो दिखाएगा ना नीचे में चार्ज, वो फॉल्स होता है, ठीक है, नहीं होता तो आप एक बार चेक कर लीजिए। बाकी पैसा जो है जब भी चाहिए निकालिए, तुरंत एट्टी परसेंट आ जाएगा, ट्वेंटी परसेंट बाद में अगला दिन आएगा। इवन मेरे घर में भी कभी काम होता है तो मैं पैसा यहीं से निकालता हूँ भाई मार्केट से, सही बता रहा हूँ। मान लो दो ढाई लाख का काम होता है तो कहाँ जाएंगे, किसके पास जाएंगे, मान मार्केट से लिक्विड भी से विड्रॉल करते हैं, चल भाई जब पैसा फालतू होता है तो वहीं डाल के उसी में छोड़ देते हैं। तो इससे क्या है कि आपका बहुत बड़ा ये सपोर्ट बना रहता है, है ना। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। जो मैं भावना से बताता हूँ उस वो तो सुनते नहीं है, <laughs> अब भाव के पीछे पड़ जाते हैं, भैया भावना नहीं समझोगे ना, भाव समझ में नहीं आएगा, ये बात तो मान लो। <laughs> ठीक है, तो चलिए ये सब दस etf है, एक नंबर etf है, बिंदास होकर आप लोग इसमें long term, short term, swing term जो करना है करिए, आपको ये धोखा देता हुआ नहीं दिखेगा। काफ़ी मजबूत है और कोई एक दो शेयर नहीं है ससुरा, पूरा बास्केट लेके बैठे हैं, है ना, पूरा झूरी, पूरा झूरी लेके बैठे हैं। तो चलिए इतना ही कहकर अपनी वाणी को विराम देता हूँ। Thank you very much, जय हिंद, जय भारत।